नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर प्रख्यात और आज मैं डिस्कस करूंगा आंख की पुतली के ट्रांसप्लांट के बारे में, यानी कि आम भाषा में कहें तो आंख बदलने का ऑपरेशन या आंख की पुतली का बदलना या Corneal Transplant. इसके बारे में मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ। हमारे सोसाइटी में, हमारे कम्युनिटी में एक बहुत कॉमन कॉन्सेप्शन है कि आंख बदलने की नौबत आ गई मतलब समझ लो कि ये आंख अब चली गई है, क्योंकि आंख की पुतली के ऑपरेशन बहुत कारगर नहीं होते। कुछ हद तक ये बात ठीक भी है कि आंख की पुतली बदलने के ऑपरेशंस का success rate वेरी करता है, यानी कि वो बहुत अच्छे success rate से कई केसेस ऐसे भी हो सकते हैं जिसमें कोई बहुत अच्छे नतीजे नहीं मिलते। तो हम बात करेंगे आजकल जो एडवांसेस हैं पुतली बदलने के ऑपरेशन उनके बारे में। देखिए, पहले जो पुतली के ऑपरेशंस किए जाते थे उनमें हमेशा पुतली की यानी आंख की Cornea की सारी लेयर्स को, सारी परतों को एक साथ बदला जाता था और जो दान करी हुई पुतली लगाई जाती थी उसको टांकों द्वारा हमारी आंख के ऊपर यानी मरीज की आंख के ऊपर सिया जाता था। इस सिलाई को करने से पुतली जो दान करी हुई पुतली है वो हमारे शरीर में मिल जाती थी, बन जाती थी एक तरह से, और वक्त के साथ धीरे-धीरे वो हमारे शरीर का हिस्सा बन जाती थी। इस तरह के ऑपरेशंस में क्योंकि कई सारे टांके लगाए जाते थे, ये टांकों से संबंधित बहुत सारी प्रॉब्लम्स को खड़ा करते थे। वक्त के साथ इसमें टांके ढीले होना, टांकों में इन्फेक्शन हो जाना, इन्फेक्शन नई पुतली जो लगी है उसके अंदर हो जाना, पुतली की सतह का ठीक से हील ना होना, या फिर हमारे शरीर का यानी मरीज के शरीर का पुतली को स्वीकार ना करना, किसी और के दान करे हुए शरीर के हिस्से को स्वीकार ना करना, उसके खिलाफ रिएक्शन करना, जिसको रिजेक्शन कहते हैं, वो होता था। और इन सब चीज़ों का नतीजा ये होता था कि घूम फिर के स्थिति फिर से वैसी ही हो जाती थी। आंख में पुतली सफ़ेद पड़ गई, नज़र फिर से ख़त्म हो गई और दर्द और तकलीफ आ गए। तो जहां हम इन सब चीज़ों के निवारण के लिए पुतली का ऑपरेशन करते थे, वहां घूम फिर के वापस से ऐसा हो जाता था। और करीब करीब 30 से 40% लोगों के साथ जीवन में ऐसा देखा जाता था कि ये ऐसा हो जाएगा, 5 से 10 साल, 15 साल के काल के बीच भीतर ऐसा देखने के लिए मिल जाता है।
वक्त के साथ पुतली बदलने की या Corneal Transplant की जो टेक्निक्स हैं वो इवॉल्व हुई हैं और आज की तारीख में हम अपने अस्पताल में सबसे आधुनिकतम तकनीकों का इस्तेमाल करते हैं पुतली बदलने के लिए। ऐसे में पुतली की जो परत खराब है हम केवल उसी को बदलते हैं और बाकी सारी परतें जो पुतली की ठीक हैं, जो मरीज की पुतली की परतें नॉर्मल हैं, खराब नहीं हुई हैं, उनको वैसा ही रहने देते हैं। इससे क्या होता है कि जो शरीर का हिस्सा हम दान किए हुए पुतली से ले रहे हैं वो बहुत ही कम होता है बनिस्पत सारी परतों को बदलने के, और ये ऑपरेशंस बिना टांके के भी किए जा सकते हैं। इससे पुतली बदलने का success rate 60% यानी कि 60 से 70% के बीच से लेकर अब 99% हो गया है। तो आज की तारीख में जो हम बिना टांके के पुतली के ऑपरेशन करते हैं, जिसको हम डीमैक बोलते हैं, डेस्मेट मेम्ब्रेन एंडोथीलियल केराटोप्लास्टी, इस ऑपरेशन का जो नतीजा है वो इतना अच्छा है कि हम इसको लगभग लगभग फेको यानी कि जो मोतियाबिंद का ऑपरेशन है बिना टांके वाला, लगभग उतना सक्सेसफुल मानते हैं कि अगर हम 100 लोगों का करेंगे तो 99 लोगों का ये लंबे समय के लिए अच्छी नज़र देगा और पुतली को बिल्कुल साफ कर देगा, और ये ऑपरेशन बिना टांके के होता है। इस ऑपरेशन को थोड़ा तकनीक में चैलेंजिंग माना जाता है, यानी कि इसकी सर्जिकल टेक्निक डिफिकल्ट है, इसलिए ये बहुत ही कम सेंटर्स में बहुत ही कम सर्जन्स द्वारा किया जाता है। आज की तारीख में पश्चिम उत्तर प्रदेश में ये लार्ज स्केल पे सिर्फ हमारे ही सेंटर में किया जा रहा है। इस ऑपरेशन के बाद नज़र की जो रिकवरी है, नज़र की जो सफाई है, वो पहले ही हफ्ते में होने लगती है और कई लोगों की तो पहले हफ्ते में पूरी नज़र साफ हो जाती है। ये अपने अपने शरीर पे निर्भर करता है, पर 2 से 3 हफ्ते में पूरी नज़र साफ हो ही जाती है, यानी कि पुतली जो है वो उसकी पूरी सफ़ेदी खत्म हो ही जाती है। इसलिए ये बहुत ही जल्दी रिकवरी वाला ऑपरेशन है, जिसमें कि कोई टांकों से संबंधित हैसल्स नहीं है, यानी कि कोई झंझट नहीं है, बहुत ज़्यादा साफ सफाई का ध्यान नहीं रखना पड़ता, जितना सफ़ेद मोतिये के लिए रखना पड़ता है उतना ही ध्यान रखना पड़ता है। और success rate, जैसा मैंने बताया कि इसकी सफलता मिलने की जो संभावना है वो निन्यानवे प्रतिशत, नाइन्टी नाइन परसेंट से भी ज़्यादा है। इन सब कारणों की वजह से अब पुतली के ऑपरेशंस की तरफ मरीजों का रुझान बदल रहा है, क्योंकि जैसे-जैसे ये मरीज कम्युनिटी में, सोसाइटी में जा रहे हैं, लोगों को समझ में आ रहा है कि अब पुतली के ऑपरेशंस वैसे नहीं रहे जैसे पहले हुआ करते थे, और इसलिए ज़्यादा लोगों का रुझान अपनी दृष्टि को ठीक करने की तरफ जा रहा है।
मैं अगर आपसे शेयर करूं तो मैंने पिछले ही साल में इस अस्पताल में ऐसे कितने ही लोगों के ऑपरेशन किए हैं पुतली के, जो लोग कई सालों से अंधे थे और छोड़ के बैठे थे अपनी आंख को अंधेपन में, मान के बैठे थे कि कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि जब उनको बताया गया कि पुतली बदलने का ऑपरेशन करा लीजिए तो जो success rate उन्हें बताया गया, सफलता की संभावना बताई गई, वो ऐसी थी कि उन्हें लगा कि ये तो यही कहने वाली बात हो गई कि कभी ना कभी तो ये वापस ऐसी ही हो जानी है। तो उन्होंने अपनी जो स्थिति है उसको ईश्वर का दिया मान के स्वीकार कर लिया और रहने दिया। और जब हमने उनको समझाया कि ये नई पुतली के ऑपरेशन को करने से success rate बहुत अच्छा होता है और आपको ऐसी कोई दिक्कत नहीं होगी आगे चल के, और उन्होंने वो स्टेप उठाया, कॉन्फिडेंस आया उनके अंदर, उन्होंने कराया, तो अब जाके उन्हें कई सालों बाद अंधेपन से आज़ादी मिली है, वो दुनिया वापस से देख पा रहे हैं। और कई सालों बाद आप इमेजिन कर सकते हैं, मतलब जो छोटे बच्चे थे वो बड़े हो गए हैं, दुनिया बदल गई है, शहर पूरा बदल गया है, और उनको अब जाके इतने सालों बाद वो चीज़ देखने को मिल रही है, जो कि अपने आप में एक चमत्कार से कम नहीं है। तो ये मैं शेयर करना चाहता हूँ कि पुतली के ऑपरेशंस जो हैं वो बहुत इवॉल्व हो चुके हैं अब, और जिन सेंटर्स में पुतली का अच्छा काम किया जाता है, corneal transplant का अच्छा काम किया जाता है, वहाँ ये ऑपरेशंस किए जाते हैं। पश्चिम उत्तर प्रदेश में ऐसा और कहीं पे अभी तक नहीं होता है, पर हमें उम्मीद है कि वक्त के साथ ये बढ़ेगा। और हमारे सेंटर में हम रेगुलरली इस तरह के ऑपरेशंस को कर रहे हैं। मैं आशा करता हूँ कि अगर आप लोगों के पास भी कोई ऐसे प्रियजन हैं, कोई रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं जो इस समस्या से पीड़ित हैं, तो आप उनको ये वीडियो दिखाएं, उनके बारे में हमारे से शेयर करें और उनको हमें लाके हमसे मिलाएं, ताकि हम उनकी मदद कर सकें और ये अंधेपन की जो समस्या है, कॉर्निया रिलेटेड ब्लाइंडनेस जो है, उसको हम अपने देश से ख़त्म कर सकें। साथ ही मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप इस सब चीज़ से कुछ संवेदना रखते हैं तो कृपया अपने प्रियजनों का, अपने परिवार के लोगों का नेत्रदान ज़रूर करें। मरणोपरांत हमारी जो आंखें हैं वो कोई और दो लोगों को और बल्कि कई बार चार लोगों को दृष्टि प्रदान कर सकती हैं। तो मरणोपरांत हम अगर अपनी दृष्टि किसी और को दान कर जाएं तो उससे बड़ा स्वर्ग हमें और कैसे भी नहीं मिल सकता है। तो मैं आशा करता हूं कि आप सब लोग इस बात को समझते हैं और आगे चल के अपने प्रियजनों के नेत्रदान में ज़रूर अपना कंट्रीब्यूशन देंगे, ताकि हम कॉर्निया रिलेटेड ब्लाइंडनेस को ख़त्म कर सकें।